हेलो प्यारे बच्चों, तो welcome to the ATP Star. आज हम समझने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिसका नाम है double circulatory system. तो ह्यूमन हार्ट आप लोगों ने पढ़ा होगा, ह्यूमन में ये double circulatory system हम डिस्कस करने वाले हैं। एक्चुअली ये double circulatory system होता क्या है, नाम से ही पता चल रहा है। डबल का मतलब दो बार, Circulatory System मतलब सर्कुलेशन दो बार होता होगा ऑब्वियसली। तो हमारे अंदर दो बार सर्कुलेशन होता है, मींस ब्लड दो बार हार्ट से पास करता है। एक बार जब वो लंग से हार्ट में आता है तब, और दूसरी बार जब वो ऑर्गन से हार्ट की तरफ जाता है तब। ये double circulatory system का डायग्राम है हमारे पास। इसमें हमारे पास दो सर्किट है, एक है पल्मोनरी सर्किट और दूसरा है सिस्टेमिक सर्किट। तो पल्मोनरी सर्किट की अगर हम बात करें तो यहां हम देखेंगे कि हार्ट से ब्लड जा रहा है लंग्स तक और लंग से फिर वापस आ रहा है हार्ट के पास। एक बार जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पहले लंग्स के पास गया और लंग्स में उस ब्लड का ऑक्सीजनेशन हुआ। ऑक्सीजन, ऑक्सीजनेशन होने के बाद वो ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू कहां आया, वापस से हार्ट के पास आया, हार्ट के लेफ्ट पार्ट के पास आया, लेफ्ट एट्रियम के पास वो ब्लड आया। अब अगर हम सिस्टेमिक सर्किट की बात करें तो सिस्टेमिक सर्किट में क्या हो रहा है भाई, ब्लड पहले हार्ट से कहां जा रहा है भाई, ऑर्गन तक। ये टिश्यू है, टिश्यू जो कि ऑर्गन में है। अब यहां पर ब्लड का, यहां पर ब्लड जो है टिश्यू ने ऑक्सीजन यहां से ले लिया इस ब्लड से, और उसके बाद जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो ब्लड वापस से कहां चला गया, हार्ट के पास, हार्ट के राइट पार्ट, राइट पोर्शन के पास आ गया, राइट एट्रियम के पास आ गया। ये, ये जो ब्लड आया है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो कि वेना केवा के थ्रू आया है, और यहां जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा था वो एओर्टा के थ्रू आ रहा था लंग्स तक। तो एक Circulatory System, एक सर्किट हमारा ये बन गया सिस्टेमिक सर्किट, एक हमारा बन गया पल्मोनरी सर्किट। तो हर बार ब्लड जो है ट्वाइस हार्ट को क्रॉस कर रहा है, इसलिए इसको हम double circulatory system भी बोलते हैं। अब double circulatory system में हम बात करें सिस्टेमिक सर्किट से होते हुए जो ब्लड है, जो, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वेना केवा के थ्रू राइट एट्रियम में आया, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में गया, राइट वेंट्रिकल से फिर पल-, पल्मोनरी सर्किट को फॉलो करते हुए पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में गया, लंग्स में उस ब्लड का ऑक्सीजनेशन हुआ। ये सारी कैपिलरीज लंग्स की हैं, लंग्स की कैपिलरीज में गैसियस एक्सचेंज हुआ और ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया। ऑक्सीजनेशन होने के बाद, ब्लड का ऑक्सीजनेशन होने के बाद पल्मोनरी वेन के थ्रू वो ब्लड वापस लेफ्ट एट्रियम में आया, मींस हार्ट में आया, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में गया, लेफ्ट वेंट्रिकल के थ्रू एओर्टा में उस ब्लड को डाल दिया गया जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, और उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को फिर बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स तक सप्लाई मिली। ऑर्गन्स में वापस कैपिलरीज के थ्रू गैसियस एक्सचेंज हुआ, एक्सचेंज होने के बाद ब्लड वापस से डीऑक्सीजनेटेड हो गया और फिर वही सर्किट उसने सिस्टेमिक सर्किट को फॉलो किया।
इस तरीके से एक बार सिस्टेमिक सर्किट को फॉलो करेगा ब्लड, दूसरी बार पल्मोनरी सर्किट को, फिर सिस्टेमिक सर्किट को, फिर पल्मोनरी सर्किट को। इसी चीज को हम बोलते हैं double double circulation. I hope आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर आप किसी खास कंसेप्ट पर, किसी खास टॉपिक पर अगर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर जरूर दबा दें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। Thank you.